हलो फ्रेंट सिख्वा फिर से स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल दा स्टडी स्कैन में है आज हम मैट्स की जो अधूरी रह गई थी एक्ससाइज 9th क्लास की 13.3 उसके बचे हुए यानि की 5th, 6th, 7th, 8th कोशिन का सॉलीशन आपके सामने लिखे हैं तो चलिए पिप्सकल टेंट दे रखा है कुछ इस तरीके से ठीक है जिसकी हींट हमें दे रखे है, इसकी हाइट हमको दे रखे कितना 8 मीटर और रेडियस यानि बेस रेडियस दे रखे हमको 6 मीटर हमसे कहा गया है इस इसमें उसने ये भी कहा है कि 20 cm approximately ऐसा है जो इसको बनाने में, काटने में, सिलने में, एक्सरा छोड़ने में क्या होता है, वेस्ट हो जाता है, अब देखिए जो चीज वेस्ट हो गई है, बेशक वेस्ट हो गई है, लेकिन जिस दिन वो खरीदी गई होगी थी, या जिस दिन 8 meter और जो radius है, वो हमें दे रखिए कितना 6 meter, अब क्योंकि हमें tent के लिए tarpulin, उसका area निकालना है, that means कि ये निकलेगा इसका क्या CSA, तो यहां से में CSA में जरूत पड़ेगी किसकी L की, L equals to होता है हमारा H square plus R square, आपका Pythagoras theorem, ये, तो देखिए, H की value आपका 8 का square plus 6 का square, ये हो गया, आपका 64 plus 36, add किया, 100, ये आगया आपका 10 meter, ये, L की value आगयी, आपकी कितनी 10 meter, चलिए, अब यहां से इसका CSA निकालते हैं, तो देखिए, CSA of conical tent, ये हो गया हमारा क्या, Pi, R, L, अब देखिए, Pi की value हमें दे रखिए, 3.14 पुट करनी है इस बार, तो ये 6 into length, ये हो गई हमारी कितनी 10, अब देखिए, 10 से इसको multiply करते हैं, तो ये आपका 31.4 into 6 हो जाएगा, 6 से इसको multiply करते हैं, तो देखिए, 6, 4, 24 का 4, 2 क्यारी हुआ, 6, 1, 6, 2, 8, 6, 3, 2, 18, 1, 2 decimal meter square, ये आपका, इसका CSA आगया, अब उसने कहा है क्या, कि 20 cm इसमें waste use होता है, यानि कि आप ये लिख लिजिए, कि जो अपका waste है, waste material, वो है हमारा कितना 20 cm, इसको meter में change करते हैं, चलिए, into meter, क्योंकि बाकी सब चीज़ें हमें meter में दे रखिए हैं, तो ये हो गया, आपका 20 upon 100, that means 0.20 meter, तो अब जो आपका 20 meter है, वो आपका क्या है, waste है, ठीक है, ओके, अब मेरी बात को समझिएगा, उसने बोला है कि इस tent को 3 meter wide आपका tarpulin बनाता है, यानि कि tarpulin का एक round लिया, तो वो ऐसे आया, दूसरा लिया, ऐसे आया, तीसरा लिया, ऐसे आया, या मैं दूसरे तरीके से कहूं, तो समझिए, जैसे कि ये marker दे रखा है, अगर मैं इस पे 3 centimeter का इस तरीके से tape लपेटता हूं, ऐसे करके, तो एक round होगा, फिर 2 round होगे, 3 round, 4 round, 5 round, और वो जो round होगे, वो total length के बरावर होगे, यानि कि जितनी length इसमें use हो रही है, तो हमसे वही पूचा गया है कि उसकी length क्या होगी, यानि कि हमसे ये पूचा गया है, और दूसरी ची इसको दे रखे, 3 meter length हमसे पूची गई है, तो length of tarpaulin, ये आपका हो जाएगा कितना area, यानि CSA of conical tent upon width of tarpaulin, यानि कि 188.4 upon 3, ये आ गया, देखे, अब इससे cancel करते हैं, तो देखे, cancel करने पर क्या है, 3, 6, 18, 8 को किया, 3, 2, 6, 2 आ गया, 0.38, 24, यानि 68.2 meter, यानि कि उसकी length कितनी रही होगी, 62.8 meter रही थी, और इस 62.8 meter में आपका 27, 20 cm अभी waste material भी रह गया है, तो जो total length बनेगी, total length of tarpulin, वो हो गई हमारी कितनी, 62.8 plus 0.20, यानि इनको add किया, तो ये आगया, आपका 63 meter, 63.0 या 63 meter, क्योंकि उसने बोला कि ये length waste है, तो waste length आपकी उस length में जो use होई है, उसमें add कर देंगे, तो हमें पता चल जाएगा कि market से हमें total, कितनी लंबाई का tarpulin चाहिए होगा, यानि कि total जो length होगी, उस tent को बनाने के लिए tarpulin की, that is earth 63 meter, आईए बढ़ते हैं इसके बाद next question की तरफ, चलिए शुरू करते हैं, आज का हमारा 6th question, 6th question में दे रखा है आपका एक conical tom, जिसको हमें क्या करना है, inner CSA को whitewash करना है, जिसमें हमें दे रखा है the slent height of the conical tent is, यानि कि यह आपका क्या हुआ, conical tom हुआ, इस तरीके से, जैसे आपने देखा होगा कि मंदर के उपर जो इस तरीके से निकला हुआ हुआ होता है, tom, गुमबत वो, ठीक है, जिसकी slent height दे रखे 25 meter और जिसकी diameter दे रखे कितना 14 meter, इस तरीके से, अब हमको इसे अंदर से whitewash करना है, that means कि इसका हमें CSA निकालना है, L of conical tent दे रखा है हमारा 25 meter, diameter की बात करें, conical tent की है हमारी 14 meter, तो भहीं यहां से radius निकाल लेते हैं, तो 14 upon 2, यानि 7 meter आ गया, अब CSA निकाला, CSA of conical tent, यह अपका पाई RL, यानि यह हुआ आपका 22 upon 7, radius आपकी 7 और length, यानि slent height आपकी कितनी है, और 25 इस तरीके से, 7 से 7 cancel हुआ, इसको multiply किया, तो 25 और पचास का 0, 5 के रहे हो, 25 और पचास और पचास और पच्पन, यानि वो यह कहना चाहता है, कि 100 meter square paint करने पर, आपके कितने रुपए जाएंगे, 210 रुपए जाएंगे, 100 meter square जगा पर paint करेंगे, तो कितना जाएगा 210 रुपए, तो इतने area को, यानि 550 meter square को paint करने पर, कितना खरच आएगा, तो देखें, cost of white wash, यह हुआ आपका 550 into 210 upon 100, क्योंकि पर की वज़े से वो आ गया division में, एक 0 से यह cancel हुआ, एक 0 से यह cancel हुआ, अब देखें, इनको multiply किया, तो यह आगया आपका, 215 आपका हुआ 105 का 5, 10 के रही हुआ, 215 और 10, 115, यानि कि यह आगया, रुपीज, 1155 रुपए, यह था इसका answer, आइए बढ़तें इसके बाद, next question की तरफ, तो चलिए शुरू करते हैं, आज का हमारा 7th question, जिसमें दे रखा है, आज joker's cap is in the form of the conical tent, यानि कोन की form में दे रखा है, जिसकी radius आपको दे रखी है, कितनी, 7 cm, और जिसकी height दे रखी है, कितना, 24 cm, इस तरीके से, अब हमसे कहा गया है, हमसे कहा गया है, कि हमें इस कोन का, यानि कोन का, जो अपका conical cap बना हुआ है, इस conical cap को बनाने में, कितनी sheet का use हुआ है, वो निकाला है, साथ में हम से पूछा गया है, कि ऐसी ही अगर 10 cap बनाने को 10 cap, तो उनके लिए कितनी sheet की जरूरत होगी, तो देखिए, अब मैं बात करूँ, joker's cap की, या आपका conical cap ये है, ये conical cap नीचे से खुला हुआ होता है, नीचे से खुला होता है, तभी तो हम इसको पहन पाते हैं, सिर इसमें डाल पाते हैं, अगर ये नीचे से बंद होता, तो बेशक यहाँ पे हम TSA निकालते हैं, लेकिन वो cone, यानि कि cap जो होगा, पहनने लाइक नहीं बचता, तो इसका निकलेगा यहाँ पे क्या, CSA, और CSA के लिए पहले में जरूरत पढ़ेगी किसकी L की, L इकुल्स चू हो गया आपका H square, प्लस R square, that means, आपका 24 का square, प्लस 7 का square, 576, प्लस 49, यह आपका आया कितना, 9, 6, 15 का 5, 1, 7, 11, 1, 12, 2, 6, 25, यह आपका निकल किया है, 25 cm, यानि L की value आगई आपके 25 cm, अब यहाँ से CSA निकलते हैं, तो देखें, CSA of conical cap, तो यह हुआ आपका कितना, पाई, आर, L, यानि 22 upon 7, रेडियस आपका 7, L आपका 25, इस तरीके से, यह यहाँ पे cancel हुआ, इनको निकला, तो 25 दूनी 50 का 0, 25 दूनी 50 और 55, cm square, अब हमसे कहा गया है, ऐसी 10 के आपका, यानि 10 के आपका area क्या होगा, तो area of sheet, used to make 10 such caps, कि 10 के आपको बनाने में, तो यह हुआ आपका 5, 5, 0 into 10, यानि कि 5,500 cm square sheet की जरुआत, पढ़ेगी, आईए बढ़ते हैं, इसी के बाद, next question की तरफ, चलिए देखते हैं, exercise का last, 8th question, और हमारी वीडियो का भी आज का 8th, और last question, तो देखी क्या, अब bus stop is barricaded from the remaining part of the hollow cones, ठीक है, hollow cones, यानि कि आप देख सकते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा, कि bus stop पे, यह normally roads पे, road के बीच में divider लगा होते हैं, और divider के साथ में क्या होते हैं, कि कुछ जगा पे, जो आपने देखे होंगे, pink color के, pink और white color के mixture में, कुछ ऐसे conical boxes होते हैं, जो divider की जगा पे, रख दिय जाते हैं, ठीक है, divider की जगा पे रख दी जाते हैं, इस divider जो barricade है, उसकी diameter दे रखी है, हमें 40 cm, और इसकी height हमें दे रखी है, 1 meter, और इस type के आपके 50 cones रखे गएं, तो हमसे पूछा गया है, पहली चीज, कि भई, इसके लिए कितनी area की जरूवत होगी, यानि कितनी, ज इस sheet का ये बना हुआ है, उस sheet का area क्या रहा होगा, तो सब देखते हैं, अब हमें L की जरूवत हैं, यानि कि हमें क्या निकाल लाएं, CSA, क्योंकि वो जो conical barricade होते हैं, अंदर से hollow, यानि खोखले होते हैं, और question में भी ये given है, तो चलिए L निकालते हैं, L इकोल स्ची हो पहले meter में change कर लेते हैं, क्योंकि question में ऐसी ही instruction है, r equals to हो गया, आपका 20 upon 100 equals to 0.20 meter, अब ये value बनी यहां पर, तो देखिए, 1 का square plus r, यानिकी 0.20 का square, ये हुआ, इसको किया, तो ये आपका 1 का square यही रहा, और इसका square किया, तो ये हो गया, आपका कितना, दो इसका 400, 400 का मतल यानि कि ये आगया, आपका इस तरीके से, यानि ये बन गया, आपका कितना 1.04, इस तरीके से बन गया, और 1.04 की value दे रखिया, 1.02 meter, ये आपका question में ही given है, ठीक है, चलिए, L की value निकला है, अब यहां से इसका CSA निकलते है, CSA of conical, conical barricade, barricade, तो देखिए, pi r l, यानि आपका 3.14, radius आपका दे रखा है कितना, 0.20 into 1.02, इस तरीके से ये निकला है, ओके, अब देखिए, हम आगे इसमें कुछ नहीं करते हैं, पहले हम 50 cones का भी area, इसी में mention कर लेते हैं, तो area of 50 such conical barricades, barricades, तो देखिए, ये हुआ आपका कितना, 3.14 into 0.20 into 1.02 into 50, इस तरीके से, मैंने यहां से decimal को होट आया, नीचे 100 आया, 50 से ये cancel हुआ, आपका 2 time पे, और 2 से ये cancel हो गया, आपका 10 time पे, और 10 की multiply इस से की, तो ये आ गया, आपका 31.4 into 1.02, इस तरीके से, तो ये था हमारा 50 cones का area, अब इसके बाद हमसे बोला गया है क्या, कि इन cones को, अगर रुपीज 12 पर centimeter score के, सबसे paint किया जाए, तो total cost क्या आएगी, यानि total paint की cost क्या रहेगी, तो देखिए, rate of paint, rate of paint, ये है हमारा कितना, रुपीज 12, रुपीज 12 पर meter score, यानि वो एक meter score को, centimeter नहीं है, meter है, meter score को paint करने में, बार रुपे स्खर्च होते हैं, तो इस area के लिए, तो ये हो गई हमारी क्या, cost of painting the barricades, painting the barricades, ठीक है, तो ये निकल किया आया, आपका कितना, 31.4 into, 1.02 into 12, इस तरीके से बन गया, अब देखिए, इनकी चलिए multiply करते हैं, तो देखिए, सबसे पहले 12 से इसको multiply कर देते हैं, तो 12, 48, 8, 4 कह रही हुआ, बारेकम 12, 4, 16, 6, 1 कह रही हुआ, बार दिया, 36 औ और एक के बाद decimal, into 102 किया, तो देखिए, इसकी multiply करके आया हमारा, 384.336, यानि ये आपका बन गया, approximately 384.34 रुपीज, यानि उसको paint करने में, यानि 50 को paint करने में, आपका 384 रुपए, 34 पैसे खर्च होगा, तो ये था हमारे, आज 13.3 के remaining questions का solution, आपको ये वीडियो कैसे ल अगरी चलते हैं, मिलेंगे अगली वीडियो में, एक नई टॉपिक, नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाबाए,